मेरे बड़े भी है, भाई भी हैं। तो मैं इन्हीं की बातें सुनता, जुनैद साहब की बातें सुनता, बाकियों की बातें सुनता, बट समटाइम्स ये है कि आपको प्रोटोकॉल भी फॉलो करना पड़ता है और कभी कभार स्टेज पे भी आना पड़ता है। अदरवाइज़ मैं ज़्यादातर क्लास में ही बोलता हूँ, क्लास से बाहर उतना बोलता। क्लास से बाहर मैं
चलो जी, अब जिसे कहते हैं कि सॉर्ट ऑफ हुक्म ही है, एक ऑर्डर ही है, तो इस ऑर्डर को फॉलो कर देते हैं। तो जब जुनैद साहब ने मुझसे कहा था कि इस तरीके से हमारे कुछ स्टूडेंट्स है और aspiring students for competitive exams, उनके साथ बात करनी है, तकरीर या स्पीच की बात तो मैं नहीं करूँगा, बात करनी है। तो मैंने सोचा कि क्या बातें की जाए। अब 10 या 15 मिनट में ज़ाहिर सी बात है मैं आपको कुछ सीक्रेट तो बता नहीं सकता हूँ कि कौशुर शाह कौशुर अगर बमाज कर ठीक, तो पंद्रह मिनट में मैं आपको ये बता नहीं सकता हूँ कि पंद्रह मिनटन मज सह कैप्सूल हेक बह दिथी कि तुम कुस किताब पढ़ियो कुस किताब न पढ़ियो कहें। So I thought over it for some time and then I thought कि जो अपना भी थोड़ा एक्सपीरियंस है, कुछ लाइफ में जिस लाइफ की प्रोसेस से गुज़रे हैं, जिन लोगों को देखा है, जिनके साथ इंटरेक्शंस हुई है, फिर उसके बाद एज ए टीचर जिन स्टूडेंट्स को आगे बढ़ते हुए देखा है, उनकी उड़ान देखी है, तो एक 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 सॉर्ट ऑफ पाँच छः चीज़ें आपके साथ, पाँच छः पॉइंट्स आपके साथ शेयर करूँगा। में से बहुत सारी चीज़ें ऐसी होंगी जो रिपीटेटिव होंगी, जो आपने सुनी भी होंगी। अब मैंने कोशिश की है कि पाँच छः चीज़ों को एक जगह जमा किया जाए, हो सकता है इससे आपको किसी। पहली चीज़ ये कि हमें जहन में रखना चाहिए कि नथिंग is impossible, नामुमकिन कुछ है नहीं, ठीक है। तो जब भी आप किसी भी एग्ज़ाम के लिए आ जाए, like we are talking of competitive exams, तो एक प्रोसेस से आपने गुजरना है ना, इस किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स के लिए प्रिपेयर करते हो। और फिर तो पाँच छः नुकात पॉइंट्स जिनको मैं समझता हूँ कि एक स्टूडेंट को जो इसको जहन में रखना चाहिए और इनको सॉर्ट ऑफ वो नोटबुक पे रखना है, tick one, tick two, tick three, क्या ये सारे हो रहे कि नहीं ओपिनियन है, आप में से कोई डिफर भी कर सकता है। तो अगर आपके ये पॉइंट तो पहली चीज़ जिसको मैं समझता हूँ which is very important for any student who is preparing for competitive exams और who aspire exams is that one needs to assess oneself and plan. चीज़ है कि आप फॉर एग्जांपल आपकी असेसमेंट आपसे बेहतर कोई और कर नहीं सकता, ये बहुत क्लियर है। मतलब आप में स्ट्रेंथ्स क्या है, आप में वीकनेसेस क्या है, आपका एप्टीट्यूड किस तरफ है और कौन सी चीज़ें आपको बोर करती है, किन चीज़ों में आप एक्सेल कर सकते हो। गाइड आपको कोई भी कर सकता है, लेकिन पहली चीज़ ये असेसमेंट आप खुद ही कर सकते हो। आपके अंदर क्या है वो सिर्फ आप जानते हो और आपका खुदा जानता है, तीसरा कोई बंदा उस चीज़ को जानता नहीं। यानी जब आप इस रास्ते पे कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स के इस पाथ पे निकले, आपको पहले खुद को एसेस करना है।
ये किसी किसी से आपने सुना, मुझसे सुना, इससे सुना, उससे सुना, नो, सुनना अच्छा है, it's good to listen, लेकिन उसके बाद अल्टीमेटली जो बात करता है उसने कोई एग्ज़ाम क्वालिफाई नहीं करना होता है, उसने कोई तैयारी नहीं करनी होती, तैयारी आपने करनी होती, you understand it. तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आप खुद को एसेस करें कि मेरे अंदर कौन से एप्टीट्यूड्स है। अगर मुझसे कहा जा रहा है कि ये पर्टिकुलर एग्ज़ाम है, क्या मेरे लिए यही रास्ता है कि नहीं, कि हो सकता है there is, मतलब आप में से I know many people जिनके अंदर एप्टीट्यूड था टीचिंग का, अब इस बंदे को आप किसी और चीज़ में लगा दो शायद वो वहाँ फेल हो जाए। कोई बंदा है उसका एप्टीट्यूड है सिविल सर्विसेज में, आप उसको मेडिसिन के फील्ड में लगा दो, he would prove to be a disaster, वो तबाही मचा देगा। उसकी गलती नहीं होगी, ठीक है ना, उसकी शायद एक ही गलती है, उसने प्रॉपरली खुद को एसेस नहीं किया, या उसने खुद को एसेस किया था, जो आगे थे उन्होंने माना नहीं, जो बहुत सारे लोगों के साथ हुआ। तो पहली चीज़ है कि असेसमेंट is very important. ये आपके बदले कोई और नहीं करेगा। आपको मैं या कोई भी बंदा चार बातें बता सकता है, उन बातों को उस चेकलिस्ट के ऊपर एसेस करना आपका अपना काम, क्योंकि आपको या तो आप जानते हो या आपका खुदा जानता है, कोई तीसरा बंदा आपको जानता नहीं। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है असेसमेंट। अब असेसमेंट हो गई पहली बात, इसके बाद क्या करना है? इसके बाद मेरे ख्याल में जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है that one has to make right choices in terms of what. अब कौन सी चॉइस करनी है in terms of guide and literature. अब आपने असेसमेंट कर दी, आपने अपना एप्टीट्यूड आपका हो गया कि मैं बकत लग, फॉर एग्जांपल मुझे लगता है कि मैं टीचिंग के लिए हूँ, या मुझे लगता है कि मैं मेडिसिन के लिए हूँ, या मुझे लगता है कि मैं सिविल सर्विस में I can prove to be a very good administrator. ये तो आपकी असेसमेंट हो गई आपको। अब इसके बाद इस फील्ड में जाने के लिए आपको गाइड की ज़रूरत है, एक रहबर की ज़रूरत है जो आपको बताए, क्योंकि we do not know everything, हम हर एक बात जानते नहीं हैं। यहाँ पे इंपॉर्टेंट है कि आपका जो गाइड होना चाहिए वो सही होना चाहिए, जो आपको सही रास्ता बताए, जो आपको सही रास्ते पे लगाए। एंड वही गाइड जो है, गाइड के साथ साथ मैं, हालांकि ये दोनों एक ही है, गाइड एंड राइट लिटरेचर। फ़ोन ना फ़ोन ठीक, राइट गाइड जो आपको बताए। मिसाल के तौर पर हम अभी ये यहाँ पे जब प्रोग्राम स्टार्ट हुआ हम बात कर रहे थे कि आपको गाइड मिल गया कोई भी, आपने उनकी बातें सुनी, आपने मेरी बातें सुनी, मैंने आपको कहा कि मैंने ये किया है वो किया है, लेकिन अगर मैं आपको प्रॉपरली गाइड ही नहीं कर पाया या मैं पढ़ता रहा, मिसाल के तौर पर आपके यहाँ कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में पॉलिटी का पार्ट होता है, ठीक है, अब पॉलिटी पे हज़ारों किताबें, अब आपने काम किया, आपने 10 15 20 किताबें उठा ली, सारी पढ़ ली, रट्टा मार दिया and you are very sure कि सब क्लियर है। एग्ज़ाम आ गया, उसमें पांच क्वेश्चन थे पॉलिटी के, तुमो किताबों मज आव अख सवाल त कहें। तुम पांच सवाल एक लकची किताब में जो पचास पेजेस की बीस रुपए की आती है, लेकिन वो किताब आपने पढ़ी नहीं, क्योंकि आपने राइट लिटरेचर नहीं पढ़ा है और जो आपको गाइड कर रहा था उसने आपको राइटली गाइड नहीं किया। आपने अपनी असेसमेंट सही की थी, आपको लगा था कि आपका एप्टीट्यूड इसमें है, लेकिन आपकी असेसमेंट इस स्टेज जो चेकलिस्ट में जो दूसरा पार्ट है इसकी वजह से यहाँ पे जो आपको सही चीज़ नहीं मिली इसकी वजह से फेल हो गई, क्योंकि जो बंदा आगे था, जो आपके गाइड थे, जो आपने पढ़ा था वो आपने सही नहीं पढ़ा था, या वो बंदा जो था उसने आपको वो सही एटमॉस्फेयर नहीं दिया था। वो हम कहते हैं ना, the kind of person you would be in five five years depends on the kind of books you read and the people you surround yourself with. आप क्या हो, आप क्या बनोगे, ये डिसाइड करता है कि आप किस माहौल में रहते हो, आप किन लोगों के साथ उठते हो और बैठते हो, आपको कौन गाइड करता है, आप किस किस्म की किताबें पढ़ते हो। हम अक्सर बचपन में पढ़ते थे सिंगल रॉटन वो एप्पल, वो पूरे उस एक रॉटन एप्पल को आपने रख दिया एक पेटी में, वहाँ सारे सेब ठीक थे, पंद्रह दिन के बाद सारे सेब ख़राब हो। तो कंपनी बड़ी मैटर करती है। कंपनी सिर्फ फ्रेंड लिस्ट में ही नहीं होती, सिर्फ फ्रेंड्स आपके जो है वही नहीं, कंपनी जिनके साथ आप तैयारी करते हो, जिनके साथ आप एग्ज़ाम्स की प्रिपरेशन करते हो, जो आपके गाइड्स है, कंपनी किताबें जो आप पढ़ते हो, लिटरेचर, ठीक। तो असेसमेंट के बाद मेरे ख्याल से ये दूसरा इंपॉर्टेंट, जो दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि राइट असेसमेंट हो गई आपकी, उसके बाद आपको राइट गाइड मिलना चाहिए और आपको राइट लिटरेचर मिलना चाहिए, राइट मटेरियल मिलना चाहिए, जिस मटेरियल को आप इस्तेमाल करोगे, उस गाइड को इस्तेमाल करोगे ताकि आपकी जो असेसमेंट है, जो आपने अपनी असेसमेंट की है, आप उस असेसमेंट को राइट प्रूव कर सको। उसके बाद तीसरी चीज़, अब खुद को एसेस करना, राइट गाइड का, सही गाइड का होना, अच्छे लिटरेचर को होना, this is all theory, ये सारी थ्योरी है, है ना। अब है प्रैक्टिकल, है ना। आपने अपनी सही असेसमेंट की, लेकिन अगर आपने पढ़ा नहीं, आपने असेसमेंट सही की, आपके पास अच्छा गाइड था, आपके पास वो सब मटीरियल या लिटरेचर अवेलेबल था, जिस मटेरियल या लिटरेचर के ज़रिए आप एक अच्छी जगह पहुंचते, लेकिन आप पढ़ना है ना सॉरी, आपने किताबें बीस यहाँ पे जमा की, जस्ट because बीस किताबें यहाँ पे है, आप आप अच्छी जगह तैयारी करने के, के लिए गए, इससे कोई भी एग्ज़ाम क्वालिफाई नहीं होता। एग्ज़ाम क्वालिफाई होगा जब आप वो बीस किताबें पढ़ोगे, है कि नहीं? किन किताब वुथ थावन सती यमन बुथ वुचन सती गि एग्ज़ाम क्वालिफाई, एग्ज़ाम इससे क्वालिफाई नहीं होगा। असेसमेंट सही हो गई, लिटरेचर सही आ गया, गाइड सही आ गया। अब है इसके बाद जो तीस, तीसरा इंपॉर्टेंट है, that is That you need to make a proper time table and follow it vigorously. ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। अब मेहनत करनी है, अब मेहनत करनी है। अब मेहनत में भी I would say, पता नहीं इसके लिए एग्जैक्ट वर्ड होगा कि नहीं, हार्ड वर्क के बदले I would use the word smart work. पढ़ना ये नहीं है कि तुम भी चौवन घंटन किताबन तल, मतलब आपको पढ़ना है वेरी स्मार्टली। अब पढ़ने का एक तरीका ये है कि आपके यहाँ पॉलिटी है, इकोनॉमिक्स है, history है, जनरल नॉलेज है, एप्टीट्यूड है, रीजनिंग है, so on and so forth, पाँच आठ पार्ट्स है। आपने काम किया, आपने फॉर एग्जांपल history के ऊपर बीस किताबें लाई, आप तह मकलाए वो किताब पढ़ित, आपने सारा पढ़ दिया history का, क्वेश्चन आ गए दस, क्वेश्चन है सौ, history के है दस, आपने अपना सारा टाइम लगा दिया किसको पढ़ने में, history पढ़ने। आपने पढ़ा, आपने अट्ठारह अट्ठारह घंटे पढ़े, उन्नीस उन्नीस घंटे पढ़े, तो भी एक सी जाए तो थोद कहें, लेकिन पढ़ा क्या, एक ही part, one part, let's name it as part A. आपने पार्ट ए में मास्टरी हासिल की, कोई भी क्वेश्चन इसके रिलेटेड आपको सारा आ रहा आता है। अभी किसी ने आधा ही क्वेश्चन किया है and you are able to answer that, fine. लेकिन मसला क्या है, आपने हार्ड वर्क किया लेकिन स्मार्ट वर्क नहीं किया, ठीक। तो ये मेरा एक ज़ाती एक्सपीरियंस भी है। So it's very important to make a proper time table and follow it vigorously या रिगरसली। हमारे यहाँ अक्सर टाइम टेबल्स बनते हैं, because मैं टीचर हूँ एंड नॉर्मली मेरे जो स्टूडेंट्स हैं वो कॉलेज के स्टूडेंट्स होते हैं। अक्सर इस लाइ-, इस लाइफ के स्टेज पे बड़ी एनर्जी होती है कि वहीं एग्ज़ाम क्वालिफाई कर, because जब आप स्कूल में हो तब आपको लगता है वहीं हायर सेकेंडरी कोई मसला नहीं, हायर सेकेंडरी के बाद देख लेते। जब आप कॉलेज में आ गए, कॉलेज के बाद आपको मसला लगता है, because college से आप निकले उसके बाद हर कोई पूछेगा, घर रिश्तेदार तो पुछान क्या कोरुत, छुना बासान जन यह श्राख वजिक, मतलब ट्वेल्थ के बाद आप उनसे कहेंगे कॉलेजेस करो ज्वाइन। अब आप ग्रेजुएशन भी करते हो, ग्रेजुएशन के बाद नॉर्मली रिश्तेदार पूछते हैं वहीं क्या इम पत क्या घरे छा बिहुन, मतलब ग्रेजुएशन आप करते हो, घर का मसले तो आसान, आप बड़ी बड़ी राय देते हो, ये करो वो करो, और लोग सुनते भी। आप you can, आप देख लो, आप बहुत सारे लोगों ने इस चीज़ को एक्सपीरियंस किया होगा। ग्रेजुएशन के बाद आप बड़े हो रहे हो ना, आप छोटे नहीं हो रहे, आप बड़े हो रहे हो, आप एक नेक्स्ट लेवल पे पहुँचे, आप बात करते हो घर, घर कन कत त वायान खे कत मे पता चे क्या कोरुत, छा मे पता चे क्या कोरुत। So because I am associated with this lot of students जिन जो ना इस प्रोसेस से गुजरते हैं, जो बड़ी एंग्जाइटी में भी आ जाते हैं, अब तो ग्रेजुएशन हो गई आगे क्या करना, ठीक। तो टाइम टेबल सारे बनाते हैं, मतलब मैं आसन बने, हर एक ने यहाँ बनाए होंगे, आपने भी बनाए होंगे, लेकिन टाइम टेबल बनाना ही इम्पोर्टेंट नहीं है।
टाइम टेबल प्रॉपरली बनाना इंपॉर्टेंट है। एक तो हुआ टाइम टेबल बनाना, फिर हुआ प्रॉपर टाइम टेबल बनाना, और उसके बाद टाइम टेबल को विगरसली, रिगरसली या रिलीजियसली फॉलो करना इंपॉर्टेंट है। ये नहीं कि आप चार दिन टाइम टेबल को फॉलो करोगे, पाँचवें दो इंसान दपान थाव दोन दोन निमो गैप, फिर सातवें दिन टाइम टेबल भूल जाता है, आठवें दिन हम फिर बैठ जाते हैं, एक दिन लगा देते हैं पॉलिटी अख घंटे, history डोड घंटे, ठीक है, इकनॉमिक्स ज़ घंटे, सैटरडे हाफ डे पत रिविजन, संडे मॉक टेस्ट, फिर एक हफ्ता, then again एक हफ्ते के बाद फिर से पाँच छः दिन की गैप, उसने कहा यहाँ जाना है, शादी में जाना है, दोस्तों के साथ, खुश करन इश करन, घर काम, फिर से टाइम टेबल बैठ जाता है। So proper time table, proper time table और उसके बाद इसको रिगरसली और विगरसली फॉलो करना। टाइम टेबल के बारे में मैं आपको एक बात बताऊंगा कि टाइम टेबल जब भी आप बनाएंगे, ज़ाहिर सी बात है आपको बनाना भी है अगर आपको करना है, इस तरीके से बनाइए कि ये मेरी, ये मेरा पर नाकामी के खौफ से ऊपर उठना, नाकामी के खौफ से ऊपर उठना। नॉर्मली जब भी हम किसी भी एग्ज़ाम के लिए तैयारी करते हैं या सोचते हैं तैयारी करने का, ये बात यह अस हमेशा दिमागस मज अगर न गो पत अगर यह मिसाल के तौर पर नॉर्मली एक बात है, सीट हथ सौ सीटें है, पंचो सासो फॉर्म भोरमुत, त्रिह सास परान, होस कि यह मे रिश्तेदार कोट, यह पतमो दोयो वरियो पे परान नॉर्मली है ना, उसने तीन बार ये एग्जाम प्रीलिम्स क्वालिफाई किया है, दो बार मेंस में गया है, तीन बार इंटरव्यू में ड्रॉप हुआ है, जब इसका नहीं हुआ तो मैं कैसे गई it is something very, मतलब I was student, उसके साथ भी ऐसा ही हो रहा था। एंड uh, आप अंदाज़ा कीजिए फर्स्ट अटेम्प्ट में इंटरव्यू, अब पता नहीं इंटरव्यू में क्या होगा वो रब जाने, लेकिन फर्स्ट अटेम्प्ट में, लेकिन ये है ना, मतलब उसका नहीं हो रहा है, उसने तीन बार दिया, उसका नहीं हुआ, उसको उसने चार बार दिया, वो पिछले तीन साल से पढ़ रहा है। यहाँ पे आपको खौफ आता है फेलियर का, अगर वो फेल गो, अगर मैं फेल हो गया, मैं घर वालों से कहता हूँ ये मैंने कोचिंग की, मैंने पढ़ा, मैंने किताबें लाई, मैं एक ही जगह बैठा, छः महीने मैंने कोई काम नहीं किया, अगर मैं फेल गोस, मेरा बाप मुझसे क्या कहेगा, मेरी माँ मुझसे क्या कहेगी, मेरे रिलेटिव्स मुझसे क्या कहेंगे, बह गस प्रूव कि बह छुस नाकाम, है ना। ये हालांकि मेरे जहन में ये है कि फेलियर जो है, failure is part of the process. हमारे यहाँ एक मसला हुआ है एंड ये चीज़ मुझे डिस्टर्ब करती है कि फेलियर जो है ना, नाकामी, नाकामी is common, ये कोई एक्सेप्शन नहीं है। हमने इसको एक्सेप्शन बना दिया। Exception, you understand, exception means rare.
हर कांह इंसान लाइफ मंज़ कुन नत कुन रंग किसी ना किसी एतबार वो कभी ना कभी फेल हो जाता है। किसी का फेलियर बड़ा होता है, किसी का फेलियर फेल हर कोई हुआ है। पन्ने it's not necessary कि आप पर्टिकुलर कोई कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम रखिए कि न हज़ युस कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स मज फेल गो सुई गो फेल। सौ बार इंसान फेल हो जाता है लाइफ में। कभी कभार आपको अच्छा खाना खाना है, आपको नहीं मिलता है, वो भी तो फेलियर ही है ना, है ना। जब हमने फेलियर को टैबू बना दिया ना कि अगर वो फेल गोस बस लाइफ के शायद ख़त्म, दिस इज़ प्रॉब्लम, ये बड़ी प्रॉब्लम है। आपको पता है इससे क्या होता है? इससे होता ये है कि आप कुछ करते लाइफ में इस खौफ की वजह से कि अगर मैं नाकाम हो गया, ये खौफ आपको करने ही नहीं देता, तुम कर ही नहीं पाते। नहीं, इट्स अ वेरी, मैंने देखा है, मे बी हो सकता है you may differ, people here may differ, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। आप लोगों से सीखिए, जाहिर सी बात है जब आप किसी को गाइड बनाते हैं तो इसका मतलब है आप उससे सीखना चाहते हैं। आप इंसानों से सीखिए, लर्न फ्रॉम अदर्स, उनकी जो सक्सेस है उससे सीखिए, किसी की नाकामी है उससे सीखिए, लेकिन किसी को कॉपी मत कीजिए। There is difference, there is a very fine difference between copying somebody and learning from someone. हमारे यहाँ एक बड़ा मसला है कि हम कॉपी कर देते हैं। मिसाल के तौर पर मैंने कोई एग्ज़ाम क्वालिफाई कर दिया, मैंने आपके सामने दस बातें की, आपने सुना, आ, आप में वो एनर्जी लेवल आ गई, बस इसने जैसे किया हम भी करी। खुदा साहब मे अंदर इंटरनल स्ट्रक्चर अलग बनोमुत तोह अलग बनोमुत, ये हर एक ने खुदा साहब का अलग अलग बनाया है। यहाँ पे जो बंदा आया आप इससे सीखिए, इसने अगर कुछ किया है लाइफ में ठीक है, आप भी करना चाहते हो, लेकिन सिर्फ सीखिए, इसको कॉपी मत कीजिए। मिसाल के तौर पर हमारे यहाँ होता है कि कोई बंदा कहता है, फॉर एग्जांपल उसने इंटरव्यू में बात कही या किसी कहीं पे उसने कहा कि मैं अठारह अठारह घंटे पढ़ता था, ठीक है, उसने कहा कि मैं ये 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 किताब पढ़ता था, बस हम यही करते अर्धा घंटे पढ़ें, है ना, यू अंडरस्टैंड इट, हमें अठारह घंटे पढ़ने, ये किताब पढ़नी, हम कॉपी कर देते हैं, रिजल्ट आ जाता है, हम नाकाम हो जाते हैं, फिर हम खुद को कोसना शुरू कर देते हैं, बह छुस बह शायद नाकाबिल, मैं तो कर उसने भी तो अठारह घंटे का, उसने तो कहा था मैंने तो अठारह घंटे पढ़े थे, उसने ये चार किताबें कही थी, मैंने भी तो ये चार किताबें पढ़ी। लेकिन हम ये शायद अंडरस्टैंड नहीं करते कि उसका इंटरनल स्ट्रक्चर डिफरेंट है, मेरा इंटरनल स्ट्रक्चर खुदा ने डिफरेंट, मेरा सेटअप डिफरेंट है, मैं भी ये कर सकता हूँ, मैं उसे सीख सकता हूँ, उससे मैंने सीखा, मैंने देखा उसने वो किस प्रोसेस से गुजरा, फिर मैं उस प्रोसेस का अपने ऊपर अप्लाई करूँगा कि ये प्रोसेस अगर मैंने करनी है, मेरा तरीका कैसा होना चाहिए। So it is very important कि आप लोगों से सीखिए, लर्न फ्रॉम पीपल, वो भी जो कामयाब प्रॉपर गाइड को, प्रॉपर लिटरेचर को, उसको जहन में रखे, उसका उसका इस्तेमाल करें। उसके बाद एक टाइम टेबल आए, उसको विगरसली फॉलो करें, और जो कुछ आप आपने गाइड से हासिल किया, जो कुछ लिटरेचर आपको मिला है, उस टाइम टेबल के दायरे में उन चीज़ों को पढ़े।
चौथी बात जो मैंने कही थी कि आप दूसरों से सीखें, लेकिन उनको कॉपी करने की कोशिश हरगिज़ ना करें, कभी भी कॉपी करने की कोशिश ना करें। और आखिरी बात, ज़िंदगी ने ज़िंदगी खुदा ने दी है, ये नियामत है, इट्स अ गिफ्ट, इसको गिफ्ट ही जाने, इसको खुदा का अजाब ना बनाए, स्ट्रेस लेके इसको अजाब ना बनाए। आप मेहनत करें, वर्क हार्ड, उसके बाद उस पर छोड़ दे। लेकिन ऐसा भी नहीं है कि आप तुम पढ़ियो ही नहीं कि पत तमसी पे, वैसे भी कोई कामयाबी मिलने वाली नहीं है। तो इसके लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है कि आप पहले मेहनत करें, एक प्रॉपर प्लान फॉलो करें, उसके बाद खुदा पे छोड़ दे। अगर आपने मेहनत की है, definitely you will get what you want to achieve. Thank you.